नमस्कार दोस्तों एक बार फिर से मैं स्वागत करता हूँ आपका हमारे यूनिक ऑंलाइन गुरू चैनल में जैसा कि में तुर आप लोग लूप की सीरीज में देख रहे हैं तो लूप की काफी सारी वीडियोज हमने बना रख किये कि कैसे हम लोग जो है स्टार्ट और स्ट स्टेटमेंट इसमें दोस तीन चीज éléments में आता है पहला होता है मैं करिए अब पनालाइन और आप लोगों के कमेंट का वेट करूंगा उसे के कटॉडिंग क्या करूंगा अपने रिप्लाई दूंगा प्लस उसे के कॉर्डिंग वीडियो बनाउंगा दोस्तो तो दोस्तों मैं बात कर रहा हूं रतנה करू पाद्aciे, और आप देख रहे हैं Unic. Chinese Online. करते हैं हमारा से पहला आता है ब्रेक स्टेटमेंट तो ब्रेक स्टेटमेंट की अगर मैं बात करो तो ब्रेक स्टेटमेंट को हम लोग क्या कहते हैं ध्यान से एक बार समझ लिजी आप लो मैंने च्छोटा से हैं पर डिपनीशन लिख रखा है दा ब्रेक स्टेटमेंट इस to terminate the loop ठीक है और statement in which it is present ठीक है भाई वो terminate करता है लूप को जो यहां पर प्रेजंट होता है after that the control will pass the statement that are present after the break statement if available if the break statement is present in the nested loop then terminate only those loop which are contain a break statement actually मैं क्या होता है कि अगर मैं break statement की बात करूं तो break statement क्या होता है यह एक keyword है आप लोग को पता है कि यह हमारा रेक statement पास कांटिनियू यह सारे हमारे क्या है एक keyword है ठीक है और program को लूप से बाहर निकालने के लिए आप लोग उध्यान समझी है हमारे program को लूप से बाहर निकालने के लिए प्रेक स्टेट्मेंट का परयोग करते हैं और में अगर हम लोग बात करें नेस्टेड की तो नेस्टेड में क्या होता है कि पहले इनर को वो ब्रेक करता है फिर किसको करता आउटर करता है नेस्टेड की बात आप लोग समझ रहे हैं कि हम लोग कंडिशन पर कंडिशन जब देते हैं तो हम लोग क्या करते हैं सहसे पहले इ च्छटा सा एक्जामपल लिखा है मैं चलता हूं आप लोगों को-डेलले में दिखाता हूं कि कैसे इसका यूज होता है दोस्तों ठीक है तो देखे मैं बात करूँ किसकी मैं सबस्क्राइब देखंस नहीं चुलियर है इफ क्या करें ब्रेक कर दे और ब्रेक करने क्या करेंगी तो देखें हमारा आउट्पूट क्या दे रहा है अगर आउट्पूट की बात करें अब देखे जैसे ही यहाँ पे out of loop देता है यह तो अब लोगों पता है कि last होता है इसमें एक चीज़ हम लोग और कर सकते हैं अच्छी बात तो यह क्या कर सकते हैं देखते हैं हम लोग क्या कर सकते हैं मुझे अगर यहाँ पर प्रिंट करना है कि इस इस ब्रेक तो यहाँ पर भी हम लोग क्या कर सकते हैं दोस्तों यहाँ पर भी हम लोग क्या कर सकते हैं इस तरीके से यहाँ पर दे करके quotes को quotes को देखर के bracket को close कर देंगे और यहां पे भी quotes देंगे देखिए अब क्या प्रिंट करता है देखिए अब देखिए अभी वही print कर रहा है print क्यूं यह कर रहा है क्योंकि exactly मैंने यहां पे break कर दिया है और जब break कर दिया है तो five के आगे बढ़ी नहीं रहा है जब 5 के आगे नहीं बढ़ेगा तो यह प्रिंट करेगा इने तो सीधा सा फंडा यह हमारा काम कर रहा है इफ कंडिशन के अंदर यह वाला फंक्शन काम कर रहा है और यह लास्ट है तो यह तो काम करना ही करना है कोई काम करे या ना करें तो exactly काम करता ही दोस्तो तो यह है हमारा break statement दोस्तों I think आप लोगो समझ में आ गया होगा हम लोग चाहते हैं थोड़ा सा और देखना तो मैंने माल जिसे यहाँ पर 20 लिग दिया और 20 करके यहाँ पर क्या कर दिया भाई 15 कर दिया चलो देख लेते हैं थोड़ा सा और देख लेते हैं थोड़ा लंबा करा है स्टेट्मेम्ट आइ तिंक मैं कुछ करूंगा आप लोगों को ये बाते समझ में आ गई होंगी आ मुझाuchenता कि आप लोगे ये बाते समतिन आगे आप लोगे बाते समझेते बिल्कुल आप लोग जासे पलाई करें इस वीडियो को देखने के लिए большой जाहिन